दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट जीके में हम देखने वाले हैं टॉप 31 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 31 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। फटाफट जीके की वीडियो रात में 9 बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टाइम को नोट कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है, भारतीय खनन विद्यालय कहाँ स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर बताने की कोशिश करिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा धनबाद में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। दूसरा क्वेश्चन आता है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अकबर ने, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। तीसरा क्वेश्चन है, किसकी सिफारिश पर भारत की संचित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान दी जाती है? किसकी सिफारिश से दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वित्त आयोग की सिफारिश से, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत का प्राचीन भाषा है। दोस्तों, भारत की प्राचीन भाषा कौन सी है? तो राइट आंसर रहेगा संस्कृत, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती है? निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्याएं में भाषाएं बोली जाती है? तो राइट आंसर इज अपना भारत है दोस्तों, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। देखिए, मास्टर PDF अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ली है तो ये इससे भी अच्छा मौका कभी नहीं आएगा। देखिए, एक तो सत्तर परसेंट का ऑफ चल रहा है, पाँच सौ रुपये की PDF डेढ़ सौ रुपये में मिल रही है, जिसमें सारे सब्जेक्ट अच्छे से कवर किए हमने। और अब दोस्तों एक PDF और इसके साथ में आपको मुफ्त दी जाएगी, बिल्कुल उसका कोई चार्ज नहीं लगेगा, जिसमें करंट अफेयर 2023 कंप्लीट है, यानी कि अभी छः महीने Current Affairs आपको इसमें बिल्कुल मुफ्त दी जा रही है। प्राइस वही है, Current Affairs की PDF इसमें ऐड हो गई, जिसकी बहुत ही ज़्यादा डिमांड आ रही थी बच्चों की तरफ से। अगर आप इस PDF को खरीदते हैं तो आपको वो PDF बिल्कुल फ्री दी जाएगी। मिलेगी कैसे सुन लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर पेमेंट करने के बाद में आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर अपना पेमेंट स्क्रीनशॉट भेज देना। ये व्हाट्सअप नंबर आपको हर एक स्लाइड पर नीचे की साइड लिखा हुआ मिल जाएगा, इसको नोट कर लेना। जब पेमेंट हो जाएगा इस पर अपना पेमेंट स्क्रीनशॉट भेज देना बस। छठा क्वेश्चन है, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ये है मैसूर में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। सातवां क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? देखिए राज्यसभा का अगर आपसे कार्यकाल पूछा जाए तो राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता है, और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल पूछा जाए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा छः वर्ष, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर आठ आता है, बौद्ध ग्रंथ ललित विस्तार में कितनी लिपियों का उल्लेख है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 89 लिपियों का, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर एट का सही उत्तर, ये याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अशोक के शिलालेखों की क्या लिपि है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा ब्राह्मी लिपि है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। दसवां क्वेश्चन है, भारत की तीसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है। देखिए आपने भारत की सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा हिंदी है, दूसरी मैं आपको बता चुका हूँ बांग्ला है, तीसरी कौन सी हो जाएगी? तेलुगु, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है भाई, जरूर नोट कर लेना। ग्यारहवा क्वेश्चन है, चौरी चौरा नाम प्रसिद्ध स्थल कहाँ है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों गोरखपुर में है, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। बारहवा क्वेश्चन है, किसने कहा मध्य रात्रि के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, ये कहा था दोस्तों जवाहरलाल नेहरू जी ने, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हु लिव्स इफ इंडिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जवाहरलाल नेहरू जी की, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्न में से कौन एक कार्यरत व्यक्ति संसद के सदस्य नहीं होते हुए भी संसद की कार्यवाही में भाग ले सकता है? और अगर आपको फटाफट GK की सारी वीडियोस देखनी है या फिर टॉपिक वाइज वीडियोस देखनी है तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं Only Top Study Fatafat GK Playlist या फिर only top study history GK playlist. इस प्रकार से आप किसी भी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर भी सारी प्लेलिस्ट के लिंक अवेलेबल है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा महान्यायवादी भाग ले सकता है दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, हॉफमैन कप किस खेल से संबंधित है?
दोस्तों, होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा टेनिस खेल से, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रामानंद ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों, सत्रहवां क्वेश्चन है, भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का प्रारंभ हुआ 1880 ईस्वी में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी याद रखना है। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, भारत में डाक टिकट कब जारी किया गया? दोस्तों, भारत में डाक टिकट कब जारी किया गया था? तो अट्ठारह सौ चौवन ईस्वी में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत में राष्ट्रीय विधि दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा 26 नवंबर को, यानी कि डी राइट आंसर रहने वाला है। दूरदर्शन की प्रथम समाचार वाचिका कौन थी? तो प्रतिमा पुरी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि C is the right answer. इक्कीसवां क्वेश्चन है, दूरदर्शन का दैनिक राष्ट्रीय कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ किया गया? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा भारत में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर तेईस है, यदि पोस्टल इंडेक्स नंबर फाइव से शुरू हो तो वह डाकघर संभवतः किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर इज केरल में दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, मुंबई महासागर का एसटीडी कोड क्या है? तो जीरो डबल टू, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, किस राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन लागू किया गया? तो पंजाब में दोस्तों सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था, तो राइट आंसर इज डी, ये भी याद रखेगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण ब्रिटेन के संविधान से ग्रहण किया?
संसदीय व्यवस्था, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर रहेगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में लोकसभा सीटें सबसे ज़्यादा हैं? दोस्तों राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईसवें का सही उत्तर। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे? तो right answer is Zakir Hussain, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा अट्ठाईसवें का सही आंसर। उनतीसवां क्वेश्चन है, मानव शरीर का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? दोस्तों प्लीहा का को कहा जाता है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा उनतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर तीस है, मनुष्य का शरीर में इंसुलिन का रसाव कहाँ से होता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अग्नाशय से, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी याद रखना है भाई। इकतीसवां क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो राइट आंसर रहेगा 1961 से, तो सी राइट आंसर हो जाएगा भाई इकतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। देखिए इकतीस में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, जल्दी से एक तो कमेंट बॉक्स में यही बता दीजिएगा। साथ ही साथ भारत में डाकघर सॉरी डाक टिकट कब जारी किया गया, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। Only Topstudy App को डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग भी करिएगा। उसके बाद मैं आपको सभी जो वीडियोस हम अपलोड करते हैं यूट्यूब पर, उनमें से कुछ वीडियोस के PDF फ्री में मिल जाएंगे। और जो मास्टर PDF है दोस्तों, ये मिलेगी आपको हमारी वेबसाइट onlytopstudy.com, या हमने लिंक दिया नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है इस PDF का, वहाँ से भी मिल जाएगी। और व्हाट्सअप नंबर ये है, अगर आप व्हाट्सअप पर PDF चाहते हैं तो हमें व्हाट्सअप पर कांटेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आप इस PDF को अभी परचेज करते हैं तो इसके साथ में आपको दो दो PDF फ्री मिलने वाली है। एक तो स्टैटिक GK की PDF फ्री मिल जाएगी इन सभी सब्जेक्ट के साथ में, साथ ही साथ 2023 की Current Affairs भी इसके साथ में बिल्कुल फ्री रहने वाली है। प्राइस वही डेढ़ सौ रुपये में आपको ऑल PDF मिल जाएगी, आपको कुछ भी अलग से लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए अब अपने सभी दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।